अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के? I hope आप लोग सब ठीक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। Welcome back to my channel. तो आज मैं बना रही हूँ namkeen gosht ki recipe. बहुत ही आसान तरीके से मैं आप लोगों को बताऊंगी और आप लोग भी इसको आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली मैंने ले लिया है एक कप से थोड़ा कम मैंने ऑयल लिया है, क्योंकि मेरे पास जो मटन है वो है 700 ग्राम और बस यहाँ पे हमने ऑयल डाल दिया है। और गैस आप लोगों को पता है गैस का इशू बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए जो है ना मैं इसमें बना रही हूँ। और यहाँ पे जो है मैंने 700 ग्राम मटन डाल दिया है, 2 टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ पे डाला है जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और इसको हम अच्छे से खूब अच्छे बिल्कुल अच्छे से जो है ना हमने इसको मिक्स कर लेना है। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा फिर हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, और कुछ भी क्या मेरे ख्याल में 2 मसाले इसमें जाएंगे बस, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं जाएगा। तो मैं जो हूँ इस तरह से बनाती हूँ ये namkeen gosht और बहुत मज़े का बनता है और हस्बैंड को बहुत पसंद है। तो बस यहाँ पे जो है ना इसको मैंने अच्छे से भून लिया है और इसमें मैं डालूँगी तकरीबन 2 मीडियम टमाटर मैं यहाँ पे डालूँगी और 2 मीडियम प्याज मैंने यहाँ पे लिए। ये देखिए, बस आपने ये दो दो डालना है, मीडियम साइज़ के लेने टमाटर ना, तो क्योंकि हम इसे गलाने के लिए रखेंगे तो प्याज भी गल जाएगी और टमाटर भी अच्छे से गल जाएगा। जितना सादा तरीके से हम ये बनाएंगे ना namkeen gosht, उतना ही मज़े का बनेगा। और इसमें मैंने डाल दिया था 1 टीस्पून के करीब मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर मैंने इसमें ऐड किया था। साथ में 1 टीस्पून मैंने यहाँ पे नमक डाला था। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मेरे पास ये हल्का वाला नमक था, इसलिए आप लोगों को लग रहा हो कि मैंने ज़्यादा डाला है। तो खैर यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके तो मैं इसे प्रेशर लगा दूँगी 30 मिनट के लिए, यानी जब तक आपका गोश्त नहीं गल जाता, जब तक है कि गोश्त के ऊपर डिपेंड करता है ना कि वो कब तक गलेगा। तो मैंने इसे 30 मिनट के लिए लगाया था और 30 मिनट के बाद जो है ये देखिए माशाल्लाह से हमारा गोश्त ऐसे ही दिखने में कितना मज़े का लग रहा है। <laughs> और इसको बस इसी टाइम जो है ना गर्मा गर्म खाओ नान के साथ, तिल वाले नान के साथ, रोगनी नान के साथ, जिसके साथ भी खाना चाहो खा सकते हो। तो खैर मैं इसको थोड़ा सा और भूनूंगी क्योंकि गोश्त जो है मेरा बिल्कुल गल गया था, सिर्फ टमाटरों को जो है ना अच्छे से मैंने मिक्स करना था। और उसके बाद जो है इसमें जाएगा सबसे मेन मसाला, वो डलेगा इसमें ज़ीरा पाउडर डालूंगी 1 टीस्पून। उसको मैंने पहले अच्छे से भून लिया था, भुना हुआ ज़ीरा होता है ना, तो वैसे भी पाउडर आप डाल सकते हो ज़ीरा पाउडर, लेकिन भुना हुआ जो ज़ीरे का पाउडर का जो टेस्ट आता है ना बहुत मज़े का आता है। तो बस यहाँ पे 1 टीस्पून के करीब मैं यहाँ पे ज़ीरा पाउडर ऐड कर दूँगी यहाँ पे, बस इससे ज़्यादा स्पाइसेस इसमें कुछ भी नहीं जाएंगे। और यहाँ पे मैंने कुछ हरी मिर्चें डाल दी हैं, अगर आप लोगों को स्पाइसेस ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हो, तो बिना काटे भी डाल सकते हो ताकि इसकी खुशबू इसमें आ जाए। साथ में हमने हरा धनिया डाल देना, तो ये हमारा namkeen gosht जो है मज़ेदार सा बन के तैयार हो गया है। और अब बारी आती है दूसरे खाने की, वो इसलिए मैं बना रही हूँ क्योंकि मेरे जो बच्चे हैं ना वो मटन तो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, छूते भी नहीं है वो ना, तो बस सुनते हैं कि मटन बनाया मम्मा, नहीं हमने नहीं खाना। तो इसलिए उनके लिए मैं बना रही थी यहाँ पे आलू पालक। और आलू पालक वो शौक़ से खा लेते हैं और इसके साथ मैं राइस बॉयल बॉयल कर दूँगी या तो रोटी से खा लेंगे। तो उनका जब भी दिल करता है ना जिस चीज़ से भी खाने का, तो मैं बना के दे देती हूँ। तो खैर कभी वो पराठों के साथ भी खा लेते हैं और कभी जो है ना जैसे रोटी होती है उसको तल के भी खा लेते हैं कड़क करके ना, तो वो बहुत मज़े की लगती है, मुझे भी बहुत मज़े की लगती है। तो खैर जी यहाँ पे हम बना लेते हैं आलू पालक। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाती हूँ। मैं जब भी कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ ना तो बहुत आसान तरीके से बनाती हूँ, कोई अलग अलग चीज़ें उसमें मैं नहीं डालती। तो बस यहाँ पे सिंपली मैंने ऑयल ले लिया था, उसमें मैंने ज़ीरा थोड़ा सा क्रैकल कर लिया और उसमें मैंने डाले थे दो टमाटर। साथ में यहाँ पे मैंने रेड चिली फ्लेक्स मैंने ऐड किया है और साथ में हल्दी डालूँगी और नमक डालूँगी, बस that's it. इसके अलावा मैं इसमें कोई मसाले नहीं डालती, ना गरम मसाला ना धनिया पाउडर, नहीं कुछ भी नहीं। बस इसी तरह से मैं बनाती हूँ और बहुत मज़े की मेरी जो सब्ज़ियाँ हैं ना वो बनती हैं। इतना कोई फ्लेवर होता है ना उसमें कि आप दो दिन भी आराम से जो है ना बैठ के उसको खा लोगे। तो खैर मैं इसे अच्छे से मिक्स करके कवर करके रख दूँगी दो से तीन मिनट के लिए, ताकि मेरे जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाएं। जब ये टमाटर हमारे गल गए, देखें इस तरह से मैं इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। उसके बाद हम अपने जो है ना आलू पालक जो हमने काट के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं जो है यहाँ पे मैंने तकरीबन एक किलो पालक ली थी और उसमें तकरीबन जो है ना मैंने चार आलू मैंने इसमें डाले थे ना बड़े साइज़ के। तो बस वो क्वांटिटी ऊपर नीचे हो जाती है, मसाले अगर कम लग रहे हैं तो ऊपर से और और भी डल जाते हैं। तो बस इसे कवर करके रख दूँगी। और ये देखें यहाँ पे हमारी आलू पालक बन गई थी और बस इसको भूनना है और ये हमारी जो है रेडी हो गई थी, मज़ेदार सी, बच्चे इसे खाएंगे। और उसके बाद जो है हमने रोटियाँ वोटियाँ बनाई और दोपहर का खाना खाया, यानी लंच टाइम था हमारा। और उसके बाद जो है आयशा के बाबा लेकर आए थे नारियल, जो है ना नारियल होता है ना, तो बस ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और इसके अंदर से जो पानी निकलता है ना वो भी मैं बहुत ज़्यादा शौक़ से पीती हूँ। तो खैर ये हमने नारियल का, हस्बैंड ने नारियल वगैरह तोड़ के ना तो इस तरह से काट के तो हम लोग ये खा रहे थे खाने के बाद। तो बस ये था मेरा आज का व्लॉग और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आई होंगी। और अभी तक अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बस यही था मेरा आज का व्लॉग और उम्मीद करती हूँ मेरी रेसिपीज़ जो हैं आप लोगों को पसंद आएंगी। और कमेंट करके बताइएगा कल का व्लॉग मेरा, हमारा जो आउटिंग का था कैसा लगा आप लोगों को। तो बस फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में नई कोई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ या कोई टिप्स के साथ या ऐसे ही यूँ ही जो है अपना दिन कैसा गुजरा वो आप लोगों से शेयर करूँगी। तो बस इसी तरह से जो है ना आप लोगों से बातें होती रहती हैं, दिल भी हल्का होता रहता है माशाल्लाह से। तो बस यहीं तक था हमारा आज का व्लॉग और फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।